हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Study ग्राम एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे। तो एचपीएससी के द्वारा बहुत ही बड़ी वैकेंसी को एडवर्टाइज कर दिया गया है, जो कि पीजीटी के लिए है, अलग-अलग सब्जेक्ट के अंदर। सारी चीज़ें इन डिटेल में डिस्कस करूंगा, एग्जाम पैटर्न और क्या-क्या एडवर्टाइजमेंट में बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मेंशन है, क्योंकि कई बार एक अभ्यर्थी क्या होता है कि एडवर्टाइजमेंट को अच्छे से पढ़ ना पढ़ने की वजह से मिस कर देता है, जिसका खामियाजा आगे जाके भुगतना पड़ता है। जैसा कि आप सभी ने देखा होगा, जो सी ग्रुप की भर्तियां चल रही है उनमें बहुत सारी ऐसी दिक्कतें आई हैं, जस्ट मिसरीड करने की वजह से ऐसा हुआ है। तो ये एचपीएससी के द्वारा किया गया ऐसा पहला धमाका है, आगे आने वाले टाइम में और बड़े-बड़े धमाके आपको देखने को मिलेंगे। तो मैं पहले भी ये चीज़ कहता आया हूं कि अपनी प्रिपरेशन ट्रैक पे रखो, भर्तियां आएंगी, सारी भर्तियां आएंगी। देखो, इस भर्ती का किसी को नहीं पता था, सभी के जो सूत्र हैं वो सब फेल हो चुके थे, लेकिन ये वैकेंसी आई। ऐसे ही बाकी वैकेंसीज भी आएंगी जो असिस्टेंट प्रोफेसर लेवल की या फिर एचसीएस की वैकेंसी सारे की सारे देखने को मिलेंगी। टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप में मैंने ये चीज़ पहले भी शेयर की थी कि प्रिपरेशन पे ध्यान रखो, वैकेंसी अपने आप आती रहेंगी, ठीक है। तो मेन चीज़ इसमें क्या है, सबसे पहले लगभग तीन हज़ार उनहत्तर वैकेंसियां हैं टोटल। इसमें अलग-अलग है, आप अपने सब्जेक्ट के हिसाब से देख लेना। मैं इन डिटेल में डिस्कस करूंगा एग्जाम पैटर्न और कैसे क्या-क्या चीजें हैं। सबसे ज्यादा जो नंबर ऑफ वैकेंसी है ना वो है साइंस की, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये जो मैथ है, इन सारी चीजों की है। इंपॉर्टेंट चीज ये है आप सभी के लिए, जितने भी कैंडिडेट हैं जो प्रिपरेशन करने वाले हैं, वो ये है कि देखो एग्जाम डेट फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त इसकी क्लोजिंग डेट है, यानी फोर्टीन्थ अगस्त, यानी अगस्त का मिड। तो ये मान के चलो कि अगस्त का मिड यानी सितंबर, अभी चल रहा है जुलाई, जुलाई की आज हो चुकी है ट्वेंटी थर्ड, ठीक है ना। तो सात से आठ दिन ये और अगस्त के फोर्टीन डेज ये, यानी पूरा अगस्त मान के चलो एक से डेढ़ महीना आपके पास है स्क्रीनिंग टेस्ट के प्रिपेयर करने के लिए, ठीक है ना। यानी सितंबर में आपको स्क्रीनिंग टेस्ट देखने को मिल सकता है और जो सब्जेक्टिव टेस्ट है वो हो सकता है इलेक्शनों के बाद, ठीक है ना। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हर गवर्नमेंट ऐसा करती है, ठीक है। कोई भी गवर्नमेंट हो, कोई पर्टिकुलर बात नहीं है, जो इलेक्शन के टाइम पे वैकेंसीज रिलीज करी जाती है और आगे के लिए छोड़ दी जाती है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। हर फेज में होता है ये सब चीजें, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चीज ये है, सबसे पहले मैं डिस्कस कर लेता हूं एग्जाम पैटर्न, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स को एग्जाम पैटर्न को लेके कंफ्यूजन होती है कि भाई क्या-क्या चेंजेस, क्या-क्या बदलाव आए हैं, ठीक है, एग्जाम पैटर्न में। तो जितने भी नए कैंडिडेट हैं उन सबको बता दूं मैं, तो दो एग्जाम होते हैं। पहला एग्जाम होता है स्क्रीनिंग, स्क्रीनिंग टेस्ट, ये टेस्ट होता है क्वालिफाइंग इन नेचर, और दूसरा है सब्जेक्टिव टेस्ट।
सब्जेक्टिव पेपर होता है, ठीक है। यानी ये जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट है इसमें होंगे एमसीक्यूज, कितने, 100 MCQs, MCQ each 1 marks, यानी 100 मार्क्स का ये आपका एग्जाम होगा, ठीक है। इसके अंदर जो डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा वो डिस्ट्रीब्यूशन इस टाइप का, 80 तो आपके सब्जेक्ट के रहेंगे और 20 क्वेश्चन आपके रहेंगे अदर के, ठीक है ना। अदर में क्या क्या चीजें आ गई, इसमें आपकी जितना भी आपका टीचिंग एप्टीट्यूड है, पेडागोजी है, या फिर कंप्यूटर, जीएस, जी के, सारा का सारा जो इसमें इसी 20 क्वेश्चन में आ जाता है। आपकी कंप्रीहेंसिव, इंग्लिश के कंप्रीहेंसिव, रीजनिंग, सारे के सारे ये 20 क्वेश्चन आ जाते हैं। और 80 क्वेश्चन होते हैं आपके जो आपका सब्जेक्ट है उसके, जो भी आपका सब्जेक्ट रहेगा, हिस्ट्री है, बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है, जो भी आपका सब्जेक्ट रहेगा उसके रहने वाले हैं। और सब्जेक्टिव पेपर, देखो सब्जेक्टिव पेपर में क्या होता है, 18 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, जिसमें से आपको 15 अटेम्प्ट करने होते हैं, यानी 15 क्वेश्चंस, ईच कैरिंग 10 मार्क्स, यानी 150 मार्क्स, 150 मार्क्स। तो ये होता है आपका EXAM PATTERN, ठीक है। 150 नंबर का ये पेपर होता है और 100 नंबर का ये पेपर होता है, ठीक है। तो सेम चीज है जो स्क्रीनिंग टेस्ट होता है ना, ये है क्वालिफाइंग इन नेचर। इसमें क्या है, four times, four times number of candidate को बुलाया जाता है और इसके बाद इंटरव्यू के लिए कितने बुलाया जाता है, 2 टाइम्स, ठीक है। तो आपने जो भी आपका सब्जेक्ट है उसकी अच्छे से आपने जो सिलेबस है, सिलेबस मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, उस सिलेबस को इन डेप्थ में पढ़ना है और सिलेबस के अकॉर्डिंग ही प्रिपरेशन करनी है। आने वाले टाइम में मैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे भी वीडियो लेके आऊंगा कि स्क्रीनिंग टेस्ट की प्रिपरेशन कैसे करें और जो सब्जेक्टिव टेस्ट है उसको कैसे एम्फेसाइज करें, क्योंकि ये डिस्क्रिप्टिव एग्जाम है, इसमें क्वेश्चंस आते हैं, आपको क्वेश्चन का आंसर देना होता है, ठीक है। और हो सकता है आने वाला असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम है उसमें भी दो एग्जाम देखने को मिले। पहले वाली भर्ती में क्या हुआ था, सिर्फ सिंगल एक एमसीक्यू टाइप, अ, क्वेश्चन पेपर था, लेकिन अब आपको ये पैटर्न देखने को मिल सकता है। 1/4 इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, 2 टाइम्स बुलाया जाता है और थर्ड फेज इसकी क्या है, इंटरव्यू। और इसके जस्ट बाद क्या हो जाता है, आपको पी, आप लग जाते हैं पीजीटी, ठीक है, जिस भी सब्जेक्ट, जो भी सब्जेक्ट आपका है। तो ये था EXAM PATTERN। बहुत सारे कैंडिडेट्स को ये कंफ्यूजन थी कि EXAM PATTERN क्या रहने वाला है, ठीक है। चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं जो बाकी की अदर डिटेल है, ठीक है। कुछ चीजें हैं मैं वो आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं, जैसे जो इंपॉर्टेंट चीजें क्या क्या हैं जो एक कैंडिडेट को ध्यान रखनी होती है। सबसे पहले जो रिजर्व कैंडिडेट हैं, जैसे बीसीए, बी, ठीक है, और दूसरे ईडब्ल्यूएस, ये जो कैंडिडेट है इनको जो सर्टिफिकेट अपलोड करना है, जो सर्टिफिकेट होगा आपका वो होगा जिसकी लास्ट डेट कौन सी होगी, लास्ट डेट फोर्टीन ऑफ अगस्त। आपके पास सारी की सारी क्वालिफिकेशन भी फोर्टीन ऑफ अगस्त की होनी चाहिए और आपका जो कास्ट का सर्टिफिकेट है वो भी यही होना चाहिए। तो बीसीए और बी को ये कंफ्यूजन हमेशा आती है। अब की बार एडवर्टाइजमेंट में पर्टिकुलरली मेंशन्ड है कि आपको 2024 से 2025 इस फाइनेंशियल ईयर का बनवाना है और सेम ईडब्ल्यूएस के लिए है। यानी इसका मतलब क्या है, 1 अप्रैल 2024, इससे पहले का कोई भी सर्टिफिकेट नहीं चलेगा, ठीक है ना। इसको बिल्कुल स्टार मार्क कर लेना आपने, इससे पहले का पीजीटी के अंदर कोई भी सर्टिफिकेट नहीं चलेगा, कोई भी रिजर्वेशन का सर्टिफिकेट, रिजर्वेशन क्लेम आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट दो चीजें थी जो आपको अपने जो अभी फॉर्म फिल करेंगे आप उसके लिए ध्यान में रखनी है, ठीक है। उसके अलावा मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं, ठीक है। जो इसकी क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन का इसका ये है कि जिस भी कैंडिडेट ने मास्टर डिग्री कर रखी है और बीएड कर रखी है तो वो इसके लिए एलिजिबल है, ठीक है ना। आप अपनी सब्जेक्ट का जो कॉम्बिनेशन है उस हिसाब से बना लेना है, मोस्टली कॉम्बिनेशन बनते हैं आपके। तो आपने कोई भी कैंडिडेट है उसने अपने हिसाब से देख लेना, जैसे केमिस्ट्री में एमएससी केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री विद बीएड, तो बीएड इसमें कंपलसरी है। किसी भी कैंडिडेट अगर किसी के पास बीएड नहीं है तो वो इसके एलिजिबल नहीं है। तो इसके अंदर क्या है, बीएड बिल्कुल कंपलसरी है। जैसे हिस्ट्री है, history with at least 50% mark and BEd, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है जो इसकी क्वालिफिकेशन है, ठीक है। तो ये था क्वालिफिकेशन के बारे में। बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज है मैंने वो डिस्कस कर ही दी है। स्क्रीनिंग टेस्ट और जो ये EXAM PATTERN है ये भी मैंने डिस्कस कर दिया है। तो इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट चीजें नहीं बचती हैं जो आपने पता होनी जरूरी है, ठीक है ना। एज लिमिट जो भी काउंट होगी आपकी इस डेट में काउंट होगी फोर्टीन ऑफ अगस्त में। रिजर्वेशन आपको एज का अपने हिसाब से मिलता है, जो जिसकी भी कैंडिडेट की जो भी कैटेगरी है, ठीक है। तो ये ब-, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें थी। ये बहुत ही बड़ी भर्ती है जो आप, आपको लेके चलनी है, सीरियस होना है। देखो जो भी कैंडिडेट है ना, आने के बाद अगर प्रिपरेशन करता है ना तो उसके लिए ये मान के चलो कि वो कंपटीशन में पिछड़ा हुआ है, ठीक है। और आप इसका शिकार होते हैं गुमराह होने की वजह से, ठीक है ना। जो रियल कैंडिडेट होता है वो तो प्रिपरेशन में लगा रहता है, ठीक है, अपनी प्रिपरेशन को इंप्रूव करता रहता है। लेकिन जो कैंडिडेट गुमराह होते हैं, देखो एक इंपॉर्टेंट चीज है, देखो ये मैं मेंशन कर देता हूं, अभी नया आपने इसलिए बनवाना है, कोई भी कैंडिडेट है अगर उसको लग, उसने अभी का बनवा रखा है ना 1 अप्रैल के बाद, उसने भी नया बनवा लेना है, क्योंकि क्या है कि कास्ट के अंदर अभी 16 जुलाई को चेंजेस किए गए थे, इनकम क्राइटेरिया चेंज किया गया था। तो इसमें दो नोटिस मेंशन है, एक तो 2022 वाला, ठीक है, जहां जब पीपीपी अंडर पीपी ट्रिपल पी के अंडर इंट्रोड्यूस किया गया था, और एक है 2024 वाला 16 जुलाई 2024। इसमें क्या किया गया था, जो इनकम में चेंज कर दिया है, ठीक है। Total number of six categories हैं जिनको जो एग्जेम्प्ट किए गए हैं, उनमें से एक कैटेगरी इनकम की है। तो यहाँ पे जिसकी आठ लाख की इनकम दोबारा है तो वो दोबारा बना लेना है। और आपको ये पता है जो ईडब्ल्यूएस वाला दो 2019 का था, जो गवर्नमेंट का गैजेटेड नोटिफिकेशन, उसके अकॉर्डिंग चलेगा, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट थी। तो एक बार और मैं रिपीट कर देता हूं, जितने भी कैंडिडेट हैं एक अप्रैल 2024 के बाद सबको नया बनवाना है। बीसी ए बी के कैंडिडेट हैं, ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं, सबको नया बनवाना है, क्योंकि बीसी ए और बी को तो पर्टिकुलरली नया बनवाना है सर्टिफिकेट रिजर्वेशन का, क्योंकि अभी चेंजेस हुए हैं। तो हो सकता है आप जागरूकता ना होने की वजह से पहले इनकम के क्राइटेरिया में आते हो, अब ना आते हो। तो पहले आप क्रीमी लेयर में आते हो, अब हो सकता है आप नॉन क्रीमी लेयर में आते हो। तो इसलिए ये जरूरी हो जाता है कि आपने ये बनवाना है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें थी जो मैंने डिस्कस कर दी है। हाँ, एक चीज और मैं डिस्कस कर लेता हूँ। कोई भी एम्प्लॉय है भाई, क्या होता है अभी जो डी ग्रुप में लगे हैं, कोई भी एम्प्लॉय है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, अगर वो रेगुलर सर्विस कर रहा है, उसने कोई बॉन्ड नहीं बनाया है, तो उसको एनओसी की जरूरत नहीं है, ना ही कोई प्राइवेट जॉब कर रहा है उसको एनओसी की जरूरत है। अदरवाइज जितने भी कैंडिडेट हैं जो बॉन्ड के अकॉर्डिंग जो कॉन्ट्रैक्ट पे हैं, उनको एनओसी की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो एक कंफ्यूजन बार बार आती है कैंडिडेट्स के अंदर कि भाई जो ये आगे सिलेबस है, जो कैंडिडेट इसमें लगे हुए हैं ग्रुप डी में, क्या उनको भी एनओसी की जरूरत है? उनको कोई एनओसी की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये चीजें थी जो पीजीटी के एग्जाम को लेके थी कि कैसे आपने अप्रोच करना है। तो जो भी आपके पास बुकें हैं आपके सब्जेक्ट की, अगर आपका कोई डाउट है साइंस को लेके या फिर कोई भी ह्यूमैनिटी का सब्जेक्ट है उसको लेके, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। हालांकि डेडिकेटेड वीडियो जल्दी आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। मैं जो पीजीटी साइंस की जितने भी स्ट्रीम है उन पे जितने भी सब्जेक्ट ह्यूमैनिटी के हैं उन पे डेडिकेटेड वीडियो लेके आऊंगा कि आपकी अप्रोच क्या रहनी चाहिए, ठीक है। और कोशिश करेंगे हम कि एक इसके ऊपर कोर्स भी डिजाइन करें, क्योंकि काफी सारे कैंडिडेट्स की क्यूरी और डाउट आ रहे थे, तो मैं वो चीज़ भी डिस्कस कर दूंगा कि आपको बुक लिस्ट कौन से फॉलो करनी है और क्या अप्रोच आपकी रहनी चाहिए। इस वीडियो में मैंने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें ले ली है आपकी, जिसको भी जो भी डाउट था इस भर्ती में, जितने भी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट होते हैं जो भी फिल करने के रिगार्डिंग होते हैं, ठीक है। तो अगर इसके अलावा भी कोई कमेंट बच जाता है, कोई डाउट बच जाता है, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, we will definitely reply that. तो this is all in this video, thanks for watching. और आप Study ग्राम का ऑफिशियल व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं अपडेट्स के लिए। तो thank you.